तो आज कैलेंडर का लास्ट टॉपिक है हम लोगों का, जिसको हम लोग कहते हैं लास्ट टॉपिक को कैलेंडर के प्रथम दिन और अंतिम दिन से संबंधित प्रश्न है। इसको और समझ लीजिए, जो बचा है बिल्कुल क्लियर हो जाएगा। क्या? प्रथम दिन एवं अंतिम दिन, प्रथम दिन एवं अंतिम दिन से संबंधित प्रश्न। यह प्रश्न दो टाइप में आपको पढ़ने हैं, ठीक है। एक तो होता है किसी वर्ष का प्रथम दिन और अंतिम दिन। अब वर्ष में भी दो प्रकार के वर्ष होते हैं, एक होता है आपका सामान्य वर्ष और एक होता है आपका अधिवर्ष, जिसको आप कहते हैं लीप ईयर। और दूसरा आपको यहाँ पे पढ़ना है शताब्दी, ठीक है। तो प्रथम दिन और अंतिम दिन जो है महीने के भी होते हैं, वर्ष के भी होते हैं और शताब्दी के भी होते हैं। दोनों ही तरह से प्रथम दिन और अंतिम दिन आपके होते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले वर्ष को देखते हैं। टाइप वन में वर्ष को पढ़ेंगे और टाइप टू में शताब्दी को पढ़ेंगे, ठीक है। इसके बाद के जो भी थोड़े बहुत क्वेश्चन होंगे वो सीट सॉल्यूशन के साथ समाप्त हो जाएंगे, उसमें परेशानी आपको नहीं होगी, ठीक है। चलिए आइए आगे बढ़े हम लोग। तो सबसे पहले देखते हैं वर्ष। देखो याद रखो दो तरीके के वर्ष होते हैं, तेजी से समझते चलो। सामान्य वर्ष, एक चीज हमेशा ध्यान रखो बेटा कि कोई वर्ष जिस तारीख से शुरू होता है उस तारीख के एक दिन पहले अपने आप को कंप्लीट कर लेता है। जैसे मान लो न्यू ईयर जो होता है, हैप्पी न्यू ईयर, वो कब शुरू होता है? एक जनवरी को। तो वो खत्म कब होता है? इकतीस दिसंबर को खत्म होता है। तो कोई वर्ष जिस तारीख को शुरू होगा उस तारीख के ठीक एक दिन पहले अपने आप को क्या कर देगा? समाप्त कर देगा। एक जनवरी से शुरू हुआ वर्ष कब खत्म होता है? इकतीस दिसंबर को खत्म होता है। इसी प्रकार जब आप किसी को जन्मदिन विश करते हैं या बर्थडे विश करते हैं तो आप कब विश करते हैं? जैसे मान लीजिए उसका तारीख जन्मदिन सोलह तारीख को है, तो आप पंद्रह तारीख की रात में बारह बजे उसको विश करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि सोलह से लेके, सपोज करिए कि किसी व्यक्ति का जन्मदिन सोलह अगस्त है, तो सोलह अगस्त से लेके अगले पंद्रह अगस्त तक उसने क्या किया है? तीन सौ पैंसठ दिन का सर्किल पूरा कर लिया है। जब अगला सोलह अगस्त आएगा तो उसके नए वर्ष का पहला दिन होगा। मतलब तो आप पंद्रह तारीख की रात में बारह बजे उसको हैप्पी बर्थडे विश करते हैं। क्यों विश करते हैं बेटा अगर उसका जन्मदिन सोलह को है? क्योंकि यहां से सोलह तारीख शुरू हो रही है, ठीक है। तो यह उसके जीवन का नौ वर्ष है और उसने पुराना वर्ष पंद्रह तारीख को पूरा कर लिया। तो सोलह अगस्त से शुरू हुआ वर्ष पंद्रह अगस्त को खत्म होता है। एक जनवरी से शुरू हुआ जो वर्ष है वो इकतीस दिसंबर को खत्म होता है। जैसे हम लोग कहते हैं फाइनेंशियल ईयर एक अप्रैल को शुरू होता है और खत्म कब होता है? इकतीस मार्च को, एक दिन पहले। कोई भी वर्ष जिस तारीख को शुरू होगा उसके ठीक एक तारीख पहले क्या हो जाएगा?
ठीक एक तारीख पहले क्या हो जाएगा? समाप्त हो जाएगा, ठीक है। तो हमेशा ध्यान रखिए बेटा, एक कैलकुलेशन यहाँ पे सेट होती है, ये सवाल आपके टाइम भी लेते हैं और गलत भी करते हैं आप लोग। क्या किसी सामान्य वर्ष का, सामान्य वर्ष की बात कर रहे हैं, पहला और अंतिम दिन हमेशा एक समान होता है। अब यहाँ से बहुत फोकस करिएगा क्योंकि यहीं से सब कनेक्ट होता जाएगा आगे। पहला और अंतिम दिन किसी सामान्य वर्ष का अगर हम लोग बात करें, आज तक आप लोगों ने नहीं ध्यान दिया होगा, हो सकता है, लेकिन अब ध्यान दे दीजिए, किसी सामान्य वर्ष का पहला और अंतिम दिन, पहला और अंतिम दिन क्या होता है बेटा? एक समान होता है। अंतिम दिन किसी सामान्य वर्ष का पहला और अंतिम दिन क्या होता है? एक समान होता है, ठीक है। मतलब एक जनवरी को जो दिन होगा वही दिन इकतीस दिसंबर को होना तय है। आज तक आपने लॉजिक नहीं किया। अगर कोई वर्ष सोमवार से शुरू हो रहा है तो वो सोमवार पे ही खत्म होगा। अगर एक जनवरी को मंगलवार है तो इकतीस दिसंबर को भी मंगलवार होगा। तो ध्यान दीजिएगा, जैसे मान लीजिए हम सिद्ध कर लेते हैं, जैसे हमने कहा कोई तारीख है एक जनवरी 2005 और इसका अंतिम दिन क्या होगा? इकतीस दिसंबर 2005। तो 1 जनवरी 2005 को जो दिन होगा, 31 दिसंबर 2005 को भी वही दिन होगा। कैसे तय करेंगे? तो इनका शेषफल एक समान आना चाहिए। फॉर्मूले से भी मैं बता देता हूं कैसे। तारीख कितनी है? एक, जनवरी का कोड एक, ईयर पांच, लीप ईयर कितने होंगे बताओ? एक होगा, पांच साल में एक लीप ईयर। और सेंचुरी कोड कितना होगा? छह, और डिवाइडेड बाई कितना होगा? सात। अब गौर से देखो, पांच एक छह एक सात और छह और एक सात, सब कट गया। तो बताओ अगर सब कट गया तो कितना बचा बताओ? जीरो बचा। और जीरो का मतलब क्या होता है इसका? जैसे रिमाइंडर क्या आया, जैसे आपने कहा पांच एक छह एक सात एक आठ छह चौदह, है ना। तो सात में से जब चौदह में भाग देंगे तो शेषफल क्या आएगा? जीरो। और जीरो का मतलब क्या होता है बताओ? जब जब जीरो आता है कौन सा दिन होता है? शनिवार। तो इसका दिन कौन सा था? शनिवार। तो इसका भी शेषफल जीरो आएगा, इसका भी शेषफल जीरो आएगा इकतीस दिसंबर का। कैसे? तारीख कितनी है? इकतीस, दिसंबर का कोड कितना होगा? छह, ईयर कितने होंगे? पांच, लीप ईयर कितना होगा? एक, सेंचुरी कोड कितना होगा? छह, और डिवाइडेड बाय कितना होगा? सात। अब बताओ, देखो इकतीस और छह कितना हो गया? सैंतीस, और सैंतीस और पांच कितना हो गया? बयालीस। तो ये तो कट गया। इकतीस छह सैंतीस और पांच बयालीस और एक तैतालीस और छह उनचास। और अगर हम कहेंगे उनचास बटे सात, सात सत्तर उनचास कितना बचा? जीरो। तो यहाँ पे भी क्या आएगा? जीरो। तो ये भी क्या होगा? शनिवार होगा। क्या होगा? शनिवार। तो अब आपसे पूछा जाता है यदि किसी सामान्य वर्ष का पहला दिन शनिवार है तो अंतिम दिन क्या होगा? शनिवार होगा। आज से इस चीज को अपने मन मस्तिष्क में बिठा लीजिए, हमेशा किसी सामान्य वर्ष का पहला और अंतिम दिन क्या होता है? एक समान होता है। अब आपको कंफ्यूज कैसे किया जाता है, देखो यदि दो जनवरी को, यदि दो जनवरी को मंगलवार हो मंगलवार हो तो उसी वर्ष में, उसी वर्ष में तीस दिसंबर को को कौन सा दिन होगा? कौन सा दिन होगा? और अब देखो, ये बेसिकली जो क्वेश्चन है बेसिक कॉमन सेंस का क्वेश्चन है, इसमें कैलकुलेशन करनी ही नहीं है आपको। कंफ्यूज किया जाता है, कैसे देखो कैलकुलेशन नहीं करनी है। यदि दो जनवरी को मंगलवार है तो बताओ एक जनवरी को क्या होगा? सोमवार होगा। सोमवार होगा? बोलो। अब बताओ, अगर तीस दिसंबर को, है ना, तीस दिसंबर को कौन सा दिन है, तो अगर एक जनवरी को सोमवार है तो इसका अंतिम दिन इकतीस दिसंबर भी सोमवार होगा। सोच लेंगे कि नहीं? तो इकतीस दिसंबर अगर सोमवार है, क्योंकि पहला अंतिम दिन एक सवाल, तो तीस दिसंबर क्या होगा? रविवार होगा। तीस दिसंबर क्या होगा? रविवार होगा। क्लियर हुई बात? समझ में आया? हाँ, आसान है। फिर एक कंफ्यूजन किया जाता है, जैसे इसी क्वेश्चन को हम लोग इधर से बदल दें, यहाँ से क्वेश्चन को नया ले लेते हैं। ध्यान दीजिएगा, परीक्षा में यही मिलेगा। यदि यहाँ से क्वेश्चन पढ़िए, यदि किसी सामान्य वर्ष में दो जनवरी को मंगलवार है तो बताइए उसी सामान्य वर्ष में चार अक्टूबर का दिन कौन सा होगा? चार अक्टूबर का दिन कौन सा होगा? कॉमन सेंस है, याद आ रहा है? नहीं, लीप ईयर की बात नहीं कर रहा हूं, अभी लीप ईयर नहीं कर रहा हूं, ये तो लिखा है, मैं इसी चीज को जो आपको पढ़ाया है उसको यहां समझा रहा हूं। जो चीज मैंने यहाँ पे आपको पढ़ाई है उसी को यहाँ नैरेट कर रहा हूं, अभी लीप वर्ष की बात नहीं कर रहा हूं, ठीक है। देखिए, अब देखो जैसे क्या लिखा है, अब इसको खत्म कर दीजिए, ये तो समझ में आ गया। अब देखो एक बेवकूफ और कैसे आपको बनाया जाता है, कैलकुलेशन कहीं नहीं करनी है, ओरल है। लिखा है यदि दो जनवरी को मंगलवार है तो चार अक्टूबर को क्या होगा? तो मैंने जब आपको पढ़ाया है तो मैंने पढ़ाया है समान महीने वाले महीने, और समान महीने वाले महीने के कॉन्सेप्ट को अगर आप लेंगे तो एक सौ चवालीस, जीरो पच्चीस, जीरो छत्तीस, एक सौ छियालीस, तो आप जानते हैं कि एक का जनवरी है और एक का अक्टूबर है, तो जनवरी और अक्टूबर का महीना बराबर होता है, जनवरी और अक्टूबर का महीना बराबर होता है। तो यदि दो जनवरी को मंगलवार है तो जनवरी बराबर अक्टूबर, तो बेटा बस सोच लेना दो अक्टूबर को भी क्या होगा, मंगलवार होगा। और दो अक्टूबर को मंगलवार है तो तीन को बुधवार और चार को क्या होगा, गुरुवार। पेन चलाने की जरूरत नहीं है, अगर अच्छे से रिवीजन कर लिया तो कभी सवाल गलत नहीं होगा।
क्लियर है? हाँ, पेन चलाने की भी जरूरत नहीं है, अगर अच्छे से बस इसको पढ़ लिया तो फिर जो है गड़बड़ नहीं होगी। क्लियर है? हाँ, क्लियर होगी बात? हाँ, तो दो तरीके से यहाँ पे कंफ्यूजन किया जाता है आपको कि या तो पहले महीने से लास्ट महीने को कनेक्ट कर लेगा या फिर समान महीने वाले महीने में किसी महीने को कनेक्ट कर लेगा। तो दोनों ही तरफ से आपको इसको ध्यान देना है और एक कॉन्सेप्ट दिमाग में याद रखना है कि किसी सामान्य वर्ष का पहला और अंतिम दिन एक समान होता है। क्लियर है? हाँ, क्लियर हो गया। अब देखो यहाँ पे कभी-कभी देखो होता क्या है, अब देखो ऐसा तो होता नहीं है कि सबका जो जीवन है वो या सबके जीवन का जो वर्ष है वो एक जनवरी से ही शुरू हो। जैसे सबका बर्थडे अलग-अलग होता है तो उसका वर्ष अलग-अलग होता है। जैसे मान लीजिए किसी ने कहा, यदि किसी सामान्य वर्ष की ही बात कर रहा हूं, इसी को कंटिन्यू कर रहा हूं, यदि 16 नवंबर, यदि 16 नवंबर 2014 को गुरुवार था तो 16 नवंबर 2015 को क्या होगा? अब देखो ये भी बेसिक कॉमन सेंस से ही हल होगा। अगर कोई वर्ष 16 नवंबर से शुरू हुआ है तो वो अगले साल 15 नवंबर को खत्म हो जाएगा। हो जाएगा कि नहीं? एक वर्ष हो जाएगा। यदि कोई वर्ष 16 नवंबर को शुरू हुआ है तो अगले साल 15 नवंबर को खत्म हो जाएगा, क्योंकि ये जो ड्यूरेशन है कोई तारीख जिस तारीख को शुरू होता है उसके एक तारीख पहले समाप्त हो जाता है। 16 को शुरू हुआ, 15 को खत्म हो गया। इस ड्यूरेशन को हम क्या कहेंगे? 365 दिन की ड्यूरेशन है। तो किसी सामान्य वर्ष का पहला और अंतिम दिन क्या होगा? एक समान। मतलब ये 2015 को भी क्या होगा? गुरुवार होगा। तो 16 नवंबर को क्या होगा? शुक्रवार होगा। ओरल है, कैलकुलेशन नहीं करनी है। ओरल है, कैलकुलेशन नहीं करनी है। क्लियर है? हाँ, कैलकुलेशन नहीं करनी है। बात समझ में आ गई? हाँ, जैसे चलो एक और उदाहरण ले लो। यदि x का बर्थडे 3 जुलाई 2017 को रविवार के दिन है, ठीक है, तो x अगले वर्ष किस दिन अपना जन्मदिन मनाएगा? किस दिन बर्थडे मनाएगा अगले वर्ष? ठीक है, 3 जनवरी 2017। तो अब आप बताओ बेटा, अगर 3 जनवरी 2017 को रविवार है तो अगले वर्ष 2 जनवरी 2018 को भी रविवार होगा।
होगा कि नहीं होगा? होगा कि नहीं होगा? तो बताओ अगर ये रविवार होगा तो ये क्या होगा? सोमवार होगा। तीन जुलाई को क्या होगा? सोमवार होगा। चलो फिर आगे बढ़ो। तो अब एक चीज बताओ बेटा, ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया? क्या बताओ कि किसी सामान्य वर्ष का पहला और अंतिम दिन एक समान होता है, क्लियर हो गया? अधिवर्ष में प्रोग्राम बदल जाता है। अधिवर्ष, अधिवर्ष का मतलब लीप ईयर। अभी मैं इसी को कठिन सवालों से जोड़ूँगा, ध्यान दीजिएगा। अधिवर्ष में प्रोग्राम बदल जाता है। कैसे बदल जाता है? किसी अधिवर्ष का अंतिम दिन पहले दिन से हमेशा एक दिन आगे बढ़ जाता है। किसी अधिवर्ष का अंतिम दिन पहले दिन से हमेशा एक दिन आगे बढ़ जाता है। ठीक है, चलिए। अधिवर्ष जो होता है वो लीप ईयर। अब समझ लो लीप ईयर का मतलब क्या होता है कि किसी लीप ईयर का, किसी अधिवर्ष का, तो लिख लो, समझ लो, किसी अधिवर्ष का, किसी अधिवर्ष का अंतिम दिन पहले दिन से एक दिन आगे बढ़ जाता है। अंतिम दिन प्रथम दिन से, प्रथम दिन से एक दिन आगे बढ़ जाता है, आगे बढ़ जाता है। क्लियर है? कैसे बढ़ जाता है समझिए। देखो जैसे मान लो बेटा यहाँ पे क्या है कि अगर एक जनवरी को मंगलवार है, एक जनवरी को मंगलवार है तो इकतीस दिसंबर को बुधवार होगा। अगर लीप ईयर है तो उसका पहला दिन जो होगा अंतिम दिन उससे एक दिन आगे बढ़ जाएगा। व्यवहारिक भी है। कैसे व्यवहारिक है? जैसे मान लो बेटा 28 फरवरी तक तो सारा दिन एक जैसा हो गया, लेकिन जैसे ही 29 फरवरी आएगी वो एक दिन आगे क्या कर देगा, राउंड कर देगा, आगे एक दिन क्या कर देगा, आगे बढ़ा देगा। जैसे मान लो कि अगर कोई अधिवर्ष है उसका प्रथम दिन, जैसे हम ले लेते हैं एक जनवरी 2016 का जो शेषफल होगा 31 दिसंबर 2016 का शेषफल उससे एक ज्यादा आएगा। ये दिन एक दिन आगे बढ़ जाएगा। कैसे समझ लो। एक बात बताओ, जितना टॉपिक मैंने आपको पढ़ाया है क्या उन सब टॉपिक्स में आपको एक कॉन्फिडेंस है कि उसको आप पढ़ा सकते हैं? हल नहीं कर सकते हैं, पढ़ाने का कॉन्फिडेंस है? एक जनवरी का कोड यहाँ पे जीरो होगा, ईयर सोलह होंगे, लीप ईयर चार होगा, सेंचुरी कोड छह होगा और बटे सात होगा। क्या आपको एक कॉन्फिडेंस है कि आप उस टॉपिक को पढ़ा सकते हैं? है ना? हाँ, बहुत बढ़िया, बस यही चाहिए बेटा। देखो देखो ये है ना सात, सात दूनी चौदह, कितना बचा दो। अब छह और चार दस, दस और दो बारह और एक तेरह, छह और चार दस और दो बारह एक तेरह और सात एकम सात और तेरह कितना बचा? छह। इसका शेषफल छह आया और इसका शेषफल अगर छह आया तो आप सब लोग जानते हैं कि छह का मतलब इस दिन क्या होगा? शुक्रवार। बेटा इस दिन अगर शुक्रवार है तो ये दिन शनिवार होगा, इसका शेषफल शून्य आएगा, एक ज्यादा आएगा। कैसे? देखो तारीख कितनी है? इकतीस, दिसंबर का कोड छह, ईयर सोलह, लीप ईयर चार, सेंचुरी कोड छह और डिवाइडेड बाई कितना होगा? सात होगा। क्लियर है? अब बताओ बेटा यहाँ पर छह और चार दस, दस और नहीं ऐसे कर लो, सोलह और चार बीस, छह छब्बीस, छब्बीस और छह कितना हो गया? बत्तीस, और बत्तीस और इकतीस कितना हो गया? तिरसठ, तो टोटल हो गया तिरसठ और तिरसठ बटे सात, सतनाम तिरसठ, इतना कितना हो गया? जीरो, और जीरो का मतलब क्या हो गया? शनिवार। जीरो का मतलब क्या हो गया? शनिवार। हो गया कि नहीं? क्या हो गया कि किसी अधिवर्ष का अंतिम दिन पहले दिन से हमेशा एक दिन आगे बढ़ जाता है। तो अगर पहले दिन को शुक्रवार था तो अंतिम दिन को क्या होगा? शनिवार। यहाँ पे भी सेम कॉन्सेप्ट है, यहाँ पे भी सेम कॉन्सेप्ट है और सेम कॉन्सेप्ट के यहाँ पे यहाँ पे भी आपको लेना है। जनवरी का कोड एक नहीं होगा सुमन जी, क्योंकि लीप ईयर है। लीप ईयर में जनवरी और फरवरी के कोड बदल जाते हैं और ये अपने निश्चित मान से एक क्या हो जाते हैं? कम हो जाते हैं। क्लियर है? बताया है मैंने, ठीक। अब लेकिन यहाँ पे एक दिक्कत आती है, जैसे हमने यहाँ पे दो सवाल लिखे। अब आपके मन में ये होगा कि हम इसको लीप ईयर माने कि जनरल ईयर। ये वाले को सबसे जरूरी समझिएगा जो अब बता रहा हूं। जैसे मैंने लिखा कि ये बताओ कि यदि 15 अगस्त 2016 को सोमवार है तो 15 अगस्त 2017 को क्या होगा? अब है तो एक ही वर्ष, लेकिन आपके साथ एक दिक्कत क्या है कि आप कह रहे हैं कि ये तो गजब फंसाया एग्जामिनर ने कि एक जगह तो ये लीप ईयर है और एक जगह ये जनरल ईयर है, तो हम इसको लीप माने कि जनरल मांगने? जल्दी जल्दी में मत करो। अब ये समस्या है ना कि क्योंकि सीक्वेंस शुरू हो रहा है लीप से और खत्म हो रहा है जनरल पर। फिर मैंने एक और लिखा, मैंने लिखा, समझिएगा गड़बड़ कहां पे है। मैंने लिखा 13 जुलाई 2013 को मंगलवार है, तो 13 जुलाई 13 जुलाई 2011 को मंगलवार है, तो 13 जुलाई 2012 को कौन सा दिन होगा? अब यहाँ पे भी वही दिक्कत है, गौर से देखो क्या दिक्कत है, एक जनरल ईयर है और एक लीप ईयर। आपको देखना है कि बीच में वो आई या नहीं आई? कौन? वो आई या नहीं आई? कौन? अरे वही यार, है ना? आपको क्या देखना है, वो आई या नहीं आई, क्योंकि वो आएगी तो फिर एक दिन रुक के जाएगी, है ना? देखो हमें क्या देखना है, कौन आई, हमें फरवरी 29 वाली देखनी है। ये 29 वाली फरवरी अगर आती है तो एक दिन रुक के जाती है, तो आपको देखना है कि आई कि नहीं आई। तो इसमें गौर से देखो, इसमें जो फरवरी आएगी वो 2017 की आएगी, क्योंकि जब ये समय शुरू हुआ, जब ये समय शुरू हुआ तो वो फरवरी निकल चुकी थी 16 की। तो इसमें जो फरवरी आएगी वो फरवरी किसकी आएगी, 28 दिन वाली आएगी, 29 दिन वाली आए, नहीं आएगी। तो हम कहेंगे इसमें वो नहीं आई, इसमें वो नहीं आई। अगर वो नहीं आई तो ये सामान्य वर्ष है, अगर वो नहीं आई तो ये सामान्य वर्ष है। तो अब सामान्य वर्ष का पहला और अंतिम दिन एक समान होता है। तो अब बताओ 15 अगस्त 2017 को भी क्या होगा, सोमवार ही होगा। नहीं, 14 अगस्त 2017 को क्या होगा, सोमवार होगा, सोमवार होगा, ठीक है। तो 15 अगस्त को क्या होगा, मंगलवार होगा। हाँ, वो आई तो थी, पहले निकल गई, ठीक है, आई पर रुकी नहीं, है ना, कुछ भी समझ लो, कोड वर्ड है आपके लिए, आई पर रुकी नहीं। अब यहाँ पे बताओ वो आई या नहीं आई, जल्दी बताओ, वो आई कि नहीं आई? देखो अब यहाँ पे जो फरवरी आएगी, क्योंकि ये 13 जुलाई 2011 से तो शुरू हो रहा है, तो 11 से तो शुरू हो रहा है, यहाँ पे जो फरवरी आएगी वो 2012 की आएगी, और 2012 क्या है, लीप ईयर। और लीप ईयर का मतलब है कि यहाँ पे जो फेब होगी वो कितने की होगी, 29 की होगी, क्योंकि यहाँ पे फेब 2012 की आपको मिल रही है, क्योंकि 2011 में जब समय शुरू हुआ तो फेब निकल गई है। तो इसको हम कैसे कंसीडर करेंगे, यह लीप ईयर होगा। और लीप ईयर का जो अंतिम दिन होता है वो पहले दिन से एक दिन आगे बढ़ जाता है। तो यहाँ पे 12 जुलाई 2012 को क्या होगा, बुधवार होगा, बुधवार होगा। और ये बताओ क्या होगा, तो गुरुवार होगा। वो आई और आपसे मिलके भी गई। चलो अब आप बताना, है ना, 17 अगस्त, 17 अगस्त 2015 को गुरुवार है, बहुत ध्यान से करना। तो 18 अगस्त 2016 को क्या होगा बताओ? ओरल है, जल्दी बताओ। ये लीप ईयर का सीक्वेंस है कि जनरल ईयर का सीक्वेंस है? 17 अगस्त 2015 को गुरुवार है, ठीक है। अब 17 अगस्त 2015 को गुरुवार है तो 18 अगस्त 2016 का पूछा गया है, तो इसमें फरवरी किसकी पड़ेगी? इसमें जो फरवरी पड़ेगी वो 29 की पड़ेगी, क्योंकि फरवरी पड़ेगी 2016 की, और 2016 क्या है? लीप ईयर है, है कि नहीं है? और लीप ईयर का मतलब क्या हो गया बताओ? वो आई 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 और रुक के गई, यही होगा ना। अगर आई है तो ये क्या हो जाएगा? लीप ईयर हो जाएगा, लीप ईयर हो जाएगा, ठीक है। तो किसी लीप ईयर का पहला और अंतिम दिन क्या होता है? हाँ, किसी लीप ईयर का अंतिम दिन पहले दिन से एक दिन आगे बढ़ जाता है। तो देखो ज्ञान ध्यान रखिएगा, इस, इस डिफरेंस को देखिएगा, एक दिन पहले का ही लीजिए, 16 अगस्त 2016 को क्या होगा? गुरुवार की जगह शुक्रवार। अब मैंने पूछा था 18 का, आप लोग उत्तर दे रहे थे 17 का, है ना। तो 16 अगस्त को तो शुक्र होगा, तो 17 अगस्त को क्या होगा? अब कुछ लोग लुकुर लुकुर में 17 का बता दिए हैं, उन्होंने देखा ही नहीं। जल्दी नहीं करना है, जल्दी का काम शैतान का, अच्छे से करना है। तो ये शनिवार होगा और ये शनिवार होगा तो ये रविवार। तो यहाँ से दो चीजें हम लोगों ने निकाली, ठीक है। क्या? कि किसी सामान्य वर्ष का पहला और अंतिम दिन एक समान होता है और किसी लीप वर्ष का अंतिम दिन पहले दिन से एक दिन आगे बढ़ जाता है। क्लियर हो गई बात, है ना? हाँ क्लियर है, डन है ये बात। चलिए दूसरी बात, दूसरी बात आगे बढ़े। नहीं, इसमें राइट दिन चेक नहीं करना है, ये तो एक वर्ष का अंतर है ना, जिस हिसाब से वर्ष है उसी हिसाब से सेट हो जाएगा। एक वर्ष के अंतर में कुछ काल्पनिक दिन आप लोगों को चेक वेक नहीं करना है, इसके लिए आप बेफिक्र रहिए, ठीक है। चलिए अब दूसरा होता है किसी शताब्दी का प्रथम दिन और अंतिम दिन, ये भी बहुत पूछा जाता है, इसको भी याद कर लीजिए। शताब्दी के दिन, तो किसी शताब्दी के प्रथम दिन और अंतिम दिन, चलो ये डायरेक्ट आपको यहाँ को इसको याद करना है। कैसे, देखो मैं चार दिन लिखता हूं, सोमवार, बहुत ध्यान से समझिएगा, पहले ये लिखता हूं, सोमवार, मंगलवार, गुरुवार और शनिवार। थोड़ा सा और अच्छे से बढ़ाता हूं, बताता हूं तो जल्दी याद हो जाएगा। अब बीच बीच वाले दिन याद रखिएगा। देखो अब यहां पर मंगलवार और गुरुवार के बीच में क्या निकला बताओ, तो आप कहेंगे सर बुधवार।
ठीक है। गुरुवार और शनिवार के बीच में क्या निकला? शुक्रवार। और यहाँ पे क्या निकला बताओ? रविवार, ठीक है। सोमवार को यहाँ पे भी लिख देता हूं, सोमवार। हम्म, देखो हम में से दो तरीके के लोग होते हैं, ठीक है। हम में से दो तरीके के लोग होते हैं, ठीक है। एक जो बिल्कुल गलत कार्य नहीं करते, मतलब वो गलत सोचते भी नहीं है। एक जो गलत सोचते हैं तो वो कॉन्सेप्ट के साथ सोचते हैं। जैसे मान लो क्या होता है कि जैसे मान लीजिए बहुत सारे लोग क्या होते हैं कि जो मीट मच्छी नहीं खाते या अंडा नहीं खाते, लेकिन जो लोग खाते हैं वो भगवान को सेटिस्फाई करके खाते हैं। जैसे वो क्या कहते हैं, हम भगवान के दिनों में नहीं खाएंगे, हम खाएंगे तो हम भगवान भगवान के दिनों में नहीं खाएंगे। क्लियर? जैसे वो खाते हैं लेकिन उन्होंने परहेज के दिन बना लिए हैं। जैसे पोप ग्रेगरी साहब ने जब कैलेंडर बनाया था, ग्रेगरियन कैलेंडर, तो पोप ग्रेगरी साहब सोमवार, मंगल, बुध, बृहस्पति को थोड़ी ना जानते थे। पोप ग्रेगरी तो एक कैलकुलेशन देके गए थे कि भाई ये एक कैलकुलेशन है, इस कैलकुलेशन के हिसाब से आपका कैलेंडर है। ये पोप ग्रेगरी ने बताया था। लेकिन भारत वालों ने उसकी जो व्याख्या की, पोप ग्रेगरी के मंडे को भारत वालों ने सोमवार बनाया और सोमवार को शंकर जी को अलॉट कर दिया। पोप ग्रेगरी के पोप ग्रेगरी साहब के ट्यूसडे को मंगलवार बनाया, मंगलवार को हनुमान जी को अलॉट कर दिया, बुधवार को नारायण को अलॉट कर दिया। बृहस्पतिवार में तो बहुत ट्रैफिक जाम होता है, साईं बाबा भी हैं और जो है नारायण भी है। शुक्रवार लक्ष्मी जी का हो गया, शनिवार शनि भगवान को दे दिया, है ना। तो सब दिन जो है अलॉट कर दिए। और फिर अलॉटमेंट के बाद भी हमने भी छांट लिया। क्या छांटा कि ऊपर वाले जो दिन है ये भगवान के दिन है, ठीक है, इस दिन हम कुछ नहीं खाएंगे। देखो अक्सर दिनों में ये परहेज के दिन होते हैं, मंगलवार, गुरुवार और शनिवार। अक्सर घरों में परहेज के दिन है, इस दिन भैया बचेंगे, ये भगवान के दिन है, नहीं खाएंगे। अगर हमें कुछ गड़बड़ करना होता है तो बुधवार को कर लेंगे, शुक्रवार को कर लेंगे और रविवार को कर लेंगे। क्लियर है? यही कॉन्सेप्ट लेकर चलते हैं। सोमवार एक ऐसा दिन है कि कई लोग इसमें गड़बड़ करते भी हैं, कई लोग नहीं भी करते हैं, क्योंकि वो कहते हैं कि सोमवार वाले भगवान तो पता नहीं क्या-क्या खाते पीते थे, तो बाकी सब चलता है। सोमवार वाले भगवान नाराज नहीं होते जल्दी, है ना। तो सोमवार मल्टीपर्पज डे है। तो अब आपको याद रखना है, मैंने तो ये छोटी सी बात बताई है, लेकिन इसका बैलेंस क्या है कि जो ऊपर वाले जो दिन है, ध्यान दीजिएगा, आपको ऐसे याद करना है जैसे मैं बता रहा हूं। जो ऊपर वाले दिन है बेटा, ठीक है, वो किसी शताब्दी के प्रथम दिन हो सकते हैं, तो किसी शताब्दी के प्रथम दिन केवल चार हो सकते हैं। मैं अच्छे से समझा रहा हूँ। किसी शताब्दी के प्रथम दिन केवल चार ही हो सकते हैं। कौन कौन से? सोमवार, मंगलवार, गुरुवार और शनिवार। इसके अलावा कोई दिन किसी शताब्दी का प्रथम दिन नहीं हो सकता। ठीक है? हाँ। दूसरा, किसी शताब्दी के अंतिम दिन जो होते हैं, किसी शताब्दी के जो अंतिम दिन होते हैं, किसी शताब्दी के अंतिम दिन वो भी चार ही हो सकते हैं, सोमवार, बुधवार, शुक्रवार और रविवार। इसके अलावा कोई नहीं हो सकता। ठीक है? सोमवार एकमात्र ऐसा दिन है जो किसी शताब्दी का पहला दिन भी हो सकता है और अंतिम दिन भी। अब आपसे सवाल कैसे पूछा जाता है ये समझिए पेपर में। निम्नलिखित में से कौन सा दिन किसी शताब्दी का प्रथम दिन नहीं हो सकता? मंगलवार, गुरुवार, शनिवार और बुधवार। तो आपका उत्तर होगा बुधवार। निम्न में से कौन सा दिन किसी शताब्दी का अंतिम दिन नहीं हो सकता? बुधवार, शुक्रवार, रविवार, गुरुवार। तो गुरुवार अंतिम दिन नहीं हो सकता। निम्न में से कौन सा दिन किसी शताब्दी का प्रथम दिन हो सकता है? ठीक है, जो है बुधवार, शुक्रवार, रविवार और शनिवार। तो आपका उत्तर होगा शनिवार। निम्न में से कौन सा दिन किसी शताब्दी का अंतिम दिन हो सकता है? मंगलवार, गुरुवार, शनिवार, बुधवार। तो आपका उत्तर क्या होगा? बुधवार। निम्न में से कौन सा दिन किसी शताब्दी का प्रथम दिन भी हो सकता है और अंतिम दिन भी हो सकता है? सोमवार। इसके अलावा कोई भी दिन किसी शताब्दी का प्रथम और अंतिम दिन नहीं हो सकता। क्लियर है? तो आपको ऐसे याद रखना है इसको, कैसे याद रखना है बताओ, कैसे याद रखना है बेटा आपको इसको कि सोमवार, मंगल, गुरु, शनि, ये पहले दिन परहेज के दिन से कनेक्ट कर लीजिए। एक तो ट्रिक बताया है सोचने का, और जिस दिन जो है सब होता है उस दिन वो जो अंतिम दिन होता है। ठीक है, क्लियर हो गया? मंडे दोनों हो सकता है। अगर पूछा जाए तो वह कौन सा दिन है जो किसी शताब्दी का प्रथम एवं अंतिम दोनों दिन हो सकता है, तो आपका उत्तर क्या होगा? सोमवार। यहाँ पर कैलेंडर की कैलकुलेशन समाप्त होती है। ठीक है, सारे टाइप यहाँ पे खत्म होते हैं। अब हम लोगों को एक कैलेंडर में बहुत जरूरी है, कैलेंडर की थ्योरी से भी क्वेश्चन आते हैं, थ्योरी को देखना यहाँ पे जरूरी है, इसके ऐतिहासिक महत्व को देखना जरूरी है। ठीक है, तो पांच से दस मिनट लगेगा ऐतिहासिक महत्व में, जहां से दो से तीन क्वेश्चन आपके अलग-अलग बन जाते हैं, उसको भी समझ लीजिए। ठीक है, हाँ, हम भूलने नहीं देंगे। देखो, हम जिस कैलेंडर को पढ़ते हैं या हम जिस कैलेंडर को देख रहे हैं, उस कैलेंडर को पोप ग्रेगरी साहब ने बनाया था। किसने बनाया था? उस कैलेंडर को पोप ग्रेगरी साहब ने बनाया था। पोप ग्रेगरी साहब रोम के थे, वो रोम के एक चर्च में पादरी थे। क्या थे? पादरी थे। इसलिए जो कैलेंडर इन्होंने बनाया था, इस कैलेंडर को हम लोग क्या कहते हैं? ग्रेगरियन कैलेंडर कहते हैं।
ग्रेगरियन कैलेंडर कहते हैं। यहां से प्रश्न आपका गलत होता है, या तो हम इसको ग्रेगरियन कैलेंडर कहते हैं या हम इसको रोमन कैलेंडर भी कहते हैं। ग्रेगरियन कहते हैं या तो रोमन कहते हैं। क्लियर? हाँ ठीक है। अब देखो, आपसे प्रश्न पूछा जाता है कि राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय गजट में या राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय सरकारी सेवाओं में या अंतर्राष्ट्रीय संबंधों में किस कैलेंडर का प्रयोग किया जाता है, तो आपके पास लिखा होता है ग्रेगरियन कैलेंडर, फिर लिखा होता है हिंदू कैलेंडर, ठीक है, फिर लिखा होता है आपके पास माया सभ्यता का कैलेंडर, फिर लिखा होता है आपके पास इस्लामिक कैलेंडर। और यहां पर आपकी देशभक्ति तुरंत जाग जाती है, है ना, इस्लामिक कैलेंडर। यहां पर आपकी देशभक्ति जाग जाती है और आप कहते हैं हिंदू हैं हम, वतन है हिंदोस्तां हमारा, और आप कुछ नहीं सोचते, आप कहते हैं कि गलत भी हो जाए तब भी चलेगा, लेकिन हम टिक हिंदू कैलेंडर करेंगे, है ना, टिक। लेकिन आप बहुत शान से कहते हैं कि नहीं अपने देश का नाम है, इसमें तो कोई डाउट ही नहीं है। नहीं, हम हिंदू कैलेंडर का प्रयोग नहीं करते। राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय गजट में या कहीं भी हम लोग बात करते हैं, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल द्वारा मान्यता प्राप्त जो एक सौ तिरानवे देश हैं इस पृथ्वी पर, इस पृथ्वी पर दो सौ छब्बीस देशों ने अपने आप को देश घोषित किया हुआ है, लेकिन उसमें एक सौ तिरानवे देश ही यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल द्वारा ऐसी मान्यता प्राप्त हैं जो देश होने के सभी मानकों को पूरा करते हैं, जो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय संधियों और संबंधों से जुड़े हुए हैं। उन एक सौ तिरानवे देशों में समान रूप से एक ही कैलेंडर का प्रयोग होता है। कौन-कौन सा बताओ? ग्रेगरियन कैलेंडर या तो रोमन कैलेंडर। तो हम किस कैलेंडर का प्रयोग करते हैं? ग्रेगरियन या रोमन। जब आप फ्लाइट बुक करते हैं या किसी भी चीज को बुक करते हैं तो एक सौ तिरानवे देशों में आप कभी भी चले चले जाइए, दिन और तारीखें नहीं बदलती हैं, कॉमन चलता है, तो वो ग्रेगरियन कैलेंडर होता है। क्लियर है? हाँ, ग्रेगरियन कैलेंडर जब शुरू हुआ तो ग्रेगरियन कैलेंडर का पहला दिन जो इनको माना वो क्या माना? सोमवार। पहली तारीख मानी एक, एक तारीख और सन एक। ध्यान दीजिएगा, जब पोप ग्रेगरी साहब ने ग्रेगरियन कैलेंडर को शुरू किया तो इन्होंने क्या किया, पहला दिन क्या माना? सोमवार माना। पहली तारीख क्या मानी? एक तारीख मानी। और पहला सन क्या माना? एक सन माना। ठीक है, हम कैलकुलेशन में जब क्लियर करते हैं, सोशोलॉजी की प्रैक्टिस सेट दो।
ये क्या हो गया भाई, सोशोलॉजी कहाँ से आ गया यहाँ पे? बेटा गड़बड़ा गए हो क्या? रीजनिंग की क्लास है, सोशोलॉजी कहाँ मांग ले रहे हो? चलो, हमने कहा शताब्दी और वर्ष एक के प्रथम दिन अलग अलग होते हैं बेटा, एक नहीं होते। देखो, हमने कहा कि पोप ग्रेगरी साहब ने इस कैलेंडर को बनाया तो उन्होंने पहला दिन क्या माना? सोमवार। ठीक है, तो एक बात ध्यान रखिएगा, कैलकुलेशन में हमने जो स्ट्रक्चर बनाया है उसका पहला दिन रविवार है, लेकिन वास्तविक कैलेंडर का पहला दिन सोमवार है। कैलकुलेशन और वास्तविकता अलग है। वो हमने एक जो स्ट्रक्चर बनाया है जिस पर कोड है, वहाँ पर हम रविवार ले सकते हैं, ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या है बताओ, ये सोमवार है। तो ग्रेगरियन कैलेंडर का पहला दिन क्या हो जाएगा? सोमवार हो जाएगा। क्लियर है? हाँ, गड़बड़ा गए हैं, ठीक है। ग्रेगरियन कैलेंडर का पहला दिन कौन सा है? सोमवार। तो यहाँ से एक क्वेश्चन खटाक से बनता है जो आप लोग कर, गलत करते हैं, सप्ताह का प्रथम दिन। और सप्ताह के प्रथम दिन में आप आँख मीच के मेरी मोहब्बत में मेरे नाम को टिक करते हैं, लेकिन सप्ताह का जो प्रथम दिन होता है वो मेरा दिन नहीं होता है। ग्रेगरी साहब ने सप्ताह का प्रथम दिन क्या बताया है? सोमवार। तो हमेशा याद रखिएगा, सप्ताह का जो प्रथम दिन होता है वो सोमवार होता है, ना कि रविवार होता है। रविवार गलत है, है ना? कौन सा होगा? सोमवार। लेकिन कोड में जब आप वहाँ रखेंगे, उस क्लॉक में जब हमने बताया है, तो उस कोड का पहला दिन रविवार होगा। वो कोडिंग अलग है, वास्तविकता अलग है। कोड का पहला दिन क्या होगा? रविवार होगा। पेपर में अगर कभी पूछा जाए तो सोमवार होगा। वहाँ सोमवार मत कर दीजिएगा, नहीं तो सत्यानाश हो जाएगा। ग्रेगरी साहब डिस्टर्ब हो जाएँगे, पूरा ग्रेगरियन कैलेंडर डिस्टर्ब हो जाएगा। ठीक है, हाँ, उधर कोर्ट का जो है संडे है, लेकिन ये, ये क्या है? मंडे है। यहाँ से दो प्रश्न और बनते हैं। पहला प्रश्न बनता है, मानव सभ्यता का प्रारंभ, प्रारंभ किस दिन से हुआ? अब देखो बेटा, मानव सभ्यता का प्रारंभ किस दिन से हुआ? तो मानव सभ्यता तो ग्रेगरी साहब के आने से पहले से भी विद्यमान थी। ऐसा तो है नहीं कि जो ग्रेगरी साहब आए तभी मानव सभ्यता बनी, है ना? तो मानव सभ्यता तो ग्रेगरी साहब के आने से पहले से ही विद्यमान थी। तो अगर लिखा हो कि मानव सभ्यता का प्रारंभ किस दिन हुआ, तो आप कहेंगे ज्ञात या निश्चित नहीं कर सकते। तो आप क्या कहेंगे? ज्ञात या निश्चित नहीं कर सकते। लेकिन अगर ये प्रश्न बदल जाए बेटा, और यहाँ पर एक लाइन बस नहीं जुड़ जाए आपसे, और यहाँ पर लिख दिया जाए कैलेंडरी मानव सभ्यता का प्रारंभ कब से हुआ, कैलेंडरीय मानव सभ्यता का प्रारंभ कब से हुआ, का प्रारंभ कब से हुआ, तो बेटा यह वह मानव सभ्यता है कैलेंडरी जो ग्रेगरी साहब ने बनाई थी। तो यहाँ पे आपका तुरंत उत्तर क्या हो जाएगा? सोमवार से।
क्या हो जाएगा? सोमवार से। अगर लिखा हो कि मानव सभ्यता का प्रारंभ कब से हुआ तो हम क्या कहेंगे? ज्ञात नहीं कर सकते, निश्चित नहीं कर सकते। लेकिन अगर लिखा हो कैलेंडरी मानव सभ्यता का प्रारंभ कब से हुआ तो आप क्या कहेंगे? सोमवार से हुआ। क्लियर है? हाँ। अब देखो, यहाँ से एक चीज़ और आपको समझनी है। चलो। आप बताओ कि जो है, जो एक सोलर वैल्यू होती है, एक सौर मान, पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाता है कि सूर्य पृथ्वी का? बताओ। पृथ्वी सूर्य का चक्कर लगाता है कि सूर्य पृथ्वी का? अरे ये तो बता दो, भूगोल पढ़े होगे। पृथ्वी सूर्य का दो प्रकार से लगाती है, एक तो अपनी धुरी पर घूमना और एक सूर्य के चारों ओर घूमना। एक को हम कहते हैं परिक्रमण काल और एक को हम कहते हैं परिभ्रमण काल, आपने लिखा होगा, है ना। जो पृथ्वी बेटा सूर्य का चक्कर लगाती है तो वो जो है कितने समय में लगाती है? एक सौरमान क्या होता है? एक सौरमान क्या होता है? एक सौरमान वह समय होता है, या इसको हम लोग एक सौर वर्ष भी कहते हैं। एक सौरमान या एक सौर वर्ष वह समय होता है जिस समय में पृथ्वी सूर्य का एक चक्कर पूर्ण करती है, और इस समय कितना होता है? तीन सौ पैंसठ दिन पांच घंटे अड़तालीस मिनट और साढ़े सैंतालीस सेकंड। सेकंड को कंसीडर नहीं किया जाता क्योंकि अलग-अलग रिसर्च में अलग-अलग होता है। एक सौरमान वह समय है जिस समय में पृथ्वी सूर्य का एक चक्कर पूर्ण करती है। क्लियर? और ये एग्जैक्ट टाइम है 345 दिन 5 घंटे 48 मिनट। ग्रेगरी साहब को जब अपना कैलेंडर बनाना था तो उन्होंने इसी समय को आधार माना। क्या बताओ? 365 दिन यहाँ से उन्होंने ले लिया राउंड फिगर में, और उन्होंने 365 दिन को क्या कहा बताओ? उन्होंने 365 दिन को कहा एक वर्ष। क्या कहा? एक वर्ष। यहाँ से उन्होंने कैलेंडर लिया। तो फिर यहाँ पे एक प्रश्न आपसे पीसीएस के सी सेट में पूछा गया है ना, उसमें पूछा गया कि कैलेंडर की गणना का आधार क्या है? कैलेंडर की गणना का आधार क्या है बेटा? तो कैलेंडर की गणना का आधार क्या है? दो आधार लिख सकते हैं, या तो कहेंगे एक सौरमान, इसको आधार मान के, या आप इसी को लिख सकते हैं पृथ्वी की गति।
पृथ्वी की गति, है ना? तो अगर आपसे पूछा जाए, बताओ कि कैलेंडर की गणना का आधार क्या है या ग्रेगरियन कैलेंडर की गणना का आधार क्या है, तो आप क्या कहेंगे बताओ? एक सौरमान, क्योंकि यहीं से तीन सौ पैंसठ दिन ले लिया, या आप क्या कहेंगे पृथ्वी की गति। क्लियर होगी बात? पृथ्वी की गति, यही पूछ लिया था आपसे। अब देखो ग्रेगरी साहब यहाँ पे एक गलती कर गए, पूरा समझ लो, जब यहाँ तक समझे ही हो तो पूरा समझ लो। उन्होंने तीन सौ पैंसठ दिन को तो ले लिया, लेकिन उन्होंने पांच घंटे अड़तालीस मिनट और साढ़े सैंतालीस सेकंड को छोड़ दिया। पांच घंटे अड़तालीस मिनट और साढ़े सैंतालीस सेकंड को उन्होंने क्या कर दिया, छोड़ दिया। यह लगभग जो समय था जो उन्होंने छोड़ा ये कितना था, छह घंटे। तो छह घंटे एक वर्ष के छूट गए, छह घंटे अगले वर्ष के छूट गए, फिर छह घंटे तीसरे वर्ष के छूट गए और फिर छह घंटे चौथे वर्ष के छूट गए। तो बेटा ये चार वर्ष में ये छह छह घंटे इकट्ठे होके कितने हो गए, चौबीस घंटे। तो फिर ग्रेगरी साहब के साथ में एक समस्या आई कि ये एक दिन फिर इकट्ठा हो गया। अब अगर हमने इसको आधार माना है तो हम इस समय को कहाँ कैलकुलेट करें, क्योंकि ये एक एक दिन इकट्ठा हो गया। तो ग्रेगरी साहब ने इस एक दिन चौबीस घंटे को हर चौथे वर्ष में कहाँ पे कैलकुलेट कर दिया, तीन सौ पैंसठ दिन में कैलकुलेट कर दिया। तो हर चौथे वर्ष जो दिन होते हैं वो कितने होते हैं, तीन सौ छियासठ दिन होते हैं। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, एक अधिवर्ष। तो एक अधिवर्ष बराबर तीन सौ छियासठ दिन। यहाँ पर फरवरी जो होती है वो कितने दिन की होती है, उनतीस दिन, है ना। तो लीप ईयर का कॉन्सेप्ट यहाँ पर आ गया, है ना। ग्रेगरी साहब ने दिमाग लगा दिया, ठीक है। कैलेंडर में तीन प्रकार के वर्ष आपको देखना है। अगर पूछा जाए सामान्य वर्ष, है ना, तो तीन सौ पैंसठ दिन का होता है, इसको क्या कहते हैं, सामान्य वर्ष। अगर पूछा जाए लीप वर्ष तो तीन सौ छियासठ दिन का पूछा जाए। अगर पूछा जाए सौर वर्ष तो फिर आप टिक करेंगे तीन सौ पैंसठ दिन पांच घंटे अड़तालीस मिनट साढ़े सैतालीस सेकंड। क्लियर है? इसी के साथ हम लोगों का जो कैलेंडर है उस वह इति होता है। और जो है कैसा लगा आपको जरूर बताइएगा। Thank you so much, love you all. कल फिर से मुलाकात होती है पांच बजे। नमस्कार।